Hello friends, GSTR-1 late fees ka payment kese karte he? GSTR-1 अगर आप लेट फाइल करते हैं तो आपको late fees पे करनी पड़ती है, लेकिन जब हम GSTR-3B file करते हैं उस समय GSTR-1 की late fees का ऑप्शन वहां पर नहीं आता है। बाद में जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से आपको नोटिस आता है, वो नोटिस बताता है कि sir subject intimation for payment of late fee for delay in filing of GSTR-1। It has come to our notice that you have filed furnish the details outward supply required under section 37 of CGST SGST by the due date. अब सर यहाँ पर जनवरी 2024 आपको फाइल करना था सर इलेवेंथ फेब को, आपने फाइल किया सर 20 फेब को, फेब का रिटर्न्स आपने 20 मार्च को किया और मार्च का रिटर्न आपने 24 को किया, यानी कि 20 को जब आपको GSTR-3B file करना होता है उस समय इन पर्सन्स ने GSTR-1 file किया था। GSTR-1 की जो ड्यू डेट है वो है सर इलेवेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ। अगर आप इसके बाद late fees पे रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको late fees पे करनी है। अब यहाँ पर सर नाइन नाइन मंथ यानी नाइन नाइन डेज से ये आपका रिटर्न लेट हुआ, इसके लिए उनको पेनल्टी लगा दी sir two two twenty five, two twenty five यानी कि four fifty, fifty rupees per day के हिसाब से आपकी late fees लगती है। तो यहाँ पर sir four fifty, four fifty, four fifty यानी कि 1350 आपके फर्स्ट, सेकंड, लास्ट क्वार्टर का यहाँ पर आपको late fees का नोटिस जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से आया। अब इसका payment kese करना है, यानी कि नोटिस तो आ गया, अब इसका payment kese करना है वो हम देखते हैं जीएसटी पोर्टल पर। अब हम चलते हैं सर जीएसटी पोर्टल पर। ये है सर हमारा जीएसटी पोर्टल। जीएसटी पोर्टल जैसे आप इसको लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शंस आता है सर सर्विस, सर्विस के अंदर आपको जाना है पेमेंट में, पेमेंट में आपको जाना है क्रिएट चालान पे। जैसे ही आप क्रिएट चालान करेंगे यहाँ पर आपके पास में ऑप्शन, अगर, अगर आपने मंथली क्वार्टरली रिटर्न चूज किया हुआ है तो ऑप्शन आएगा monthly payment for quarterly returns. आपको यहाँ पर एनी अदर मोड के पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, देन आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर सर आपका टैक्स का अमाउंट नहीं है सर, ये आपका इंटरेस्ट का अमाउंट नहीं है, ये आपका पेनल्टी का अमाउंट नहीं है, ये सर आपका फीस है यानी कि late fees. अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको भी दिख जाएगा सर ये लेट फी, यहाँ पर आपको दिख रहा है सर क्या है लेट फी। तो लेट फी का ऑप्शन आपका यहाँ पर आता है। तो जैसे यहाँ पर अमाउंट कितना है सर फोर सिक्स सेवन फाइव सी जी एस टी और एस जी एस टी, आपका जो भी स्टेट होगा उस स्टेट के हिसाब से यहाँ पर आपका, जैसे यहाँ मध्य प्रदेश है एस जी एस टी, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पर टोटल payment कितना है सर 1350 है, तो यहाँ पर आपका 1350 का payment आ चुका है। अब आपको यहाँ पर ई पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, देन आपको जनरेट चालान करना है। ये आपका जो चालान है वो जनरेट हो गया, यहाँ पर आपका सीपीआईएन नंबर आ चुका। इसके बाद आपको यहाँ पे ये टोटल आ गया फीस में 675 675, यानी कि ये आ गया 675 675 1350। इसके बाद आपको नेट बैंकिंग करनी है, जो भी बैंकिंग करनी है यहाँ से आप, आप नेट बैंकिंग पे क्लिक कीजिएगा। जो भी आपकी बैंक है, जैसे for example State Bank of India, यहाँ से आप क्लिक कीजिए और मेक पेमेंट के ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर जाएगा, यहाँ पर आपको आपकी यूजर आईडी, पासवर्ड, आपका कॉर्पोरेट नेट बैंकिंग है, पर्सनल बैंकिंग है, अगर किसी अदर बैंक की है तो वो भी बैंक आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप GSTR-1 का Late fees का जो इंटीमेशन यानी कि जो नोटिस आता है उसका रिप्लाई आपको इस तरह से करना है और आपको इस तरह से पेमेंट करना है। आई होप कि इस वीडियो के अंदर हमने जो कुछ भी किया वो आपको क्लियर हो गया है। अगर आपके और भी कोई डाउट्स है तो आप हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।